हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों एक छोटा सा इंसिडेंट सुनाना चाहती हूँ आप आप लोगों से। हम लोग के पड़ोस में एक न्यूली मैरिड कपल्स आए और उनका पूरा फैमिली शिफ्ट हुआ। तो उन दीदी से जो नई नवेली बहू थी उनसे मेरी बहुत अच्छी बॉन्डिंग हो गई, बहुत अच्छा बॉन्डिंग हो गया। बट उन लोगों में कुछ आपस I don't know क्या कुछ तो था, नहीं जम रहा था। तो एक दो महीने के बाद में वो दीदी ने डिसाइड किया कि भाई वो अब नहीं रहेंगी इधर, माने विथ इन लोगों के साथ। तो वो अपने ऑफिस जाया करती थी रोज़। तो वो मेरे से उस दिन शाम को बोली कि सुजाता कल मैं ऑफिस जाऊंगी और ऑफिस से ही मैं अपने मायके चली जाऊंगी, मैं इधर नहीं लौट के आऊँगी। लेकिन उन्होंने ये साथ ही मुझसे रिक्वेस्ट किया कि मत बताना कि भाई मैं तुमसे बता के जा रही हूँ, नहीं तो और प्रॉब्लम होगी। मैं बोली हाँ हाँ ठीक है दीदी, नो प्रॉब्लम। बस अगले दिन वो नहीं आई, माने ऑफिस से नहीं आई। तो मैं मेरी माँ डिस्कस कर रहे थे। उसी बीच वो उनकी सास आई मेरे पास और बोली कि सुजाता वो आ, मेरी बहू तुमसे कुछ कह के गई है? मैं बोली नहीं नहीं हम मुझसे कुछ नहीं कही है। तो वो आज आई नहीं। तो मैं बोली हाँ पता नहीं, मुझसे तो कुछ नहीं बात हुई है करके। मैं उसको उस बात को नेगलेक्ट मैंने कर दी, नलीफाइड कर दी कि भाई मुझे कुछ नहीं मालूम। जैसे कि हम लोग को उसमें पढ़ना नहीं था कि भाई, क्योंकि हम लोग नहीं जानते थे कि क्या एक्चुअल मामला है, पता ही नहीं था हम लोग को। बस थोड़ी सी वो दोस्ती थी, उसी बीच उन्होंने बोला कि भाई बता, बताना मत। मैं बोले ठीक है। तो ये बात वो सुबह जब पूछी तो मैंने बोला कि भाई नहीं, हमको नहीं बत, कुछ भी पता नहीं है। मेरे पिताजी और मेरे पिताजी वहीं पे हमारा बगल में सिंक था तो वहीं पे वो ब्रश कर रहे थे। मैं मैं, मैं और मेरी माँ डिस्कस कर रहे थे ये चीज़ कि भाई उनकी बहू नहीं आई। तो माँ बोली कि भाई बताना मत कहीं पे भी, क्योंकि अगर वो बोल के गई है तो मत बताना। मैं बोली हाँ ठीक है। तो मेरे पिताजी ये बात उड़ते हुए कहीं से, मैंने हमारी बात थोड़ा सा कहीं से सुने कुछ, तो आके हम लोग से पूछने लगे। तो मेरी माँ ने इशारा किया कि मत बताना पिताजी को। मैं बोली हाँ ठीक है ठीक है, नहीं बताएंगे। मेरे पिताजी फिर भी बहुत फुसला के नहीं नहीं मैं नहीं बताऊंगा, तुम मुझसे बोलना मुझसे बोलना। मैं बोली ठीक है भाई, बहुत इंसिस्ट किए पिताजी तो, तो मैंने पिताजी से बोल दिया। तो दोस्तों सुबह वो आंटी आई और मेरे से मैंने पूछ चुकी थी कि भाई आ, वो कुछ इन्फॉर्मेशन है तुमको। मैंने मना कर दिया था साफ, तो वो चली गई। और वहाँ पे पिताजी और वो उनकी सास जो है एक ही ऑफिस में काम करते थे। तो मेरे पिताजी ऑफिस गए और ये भी दोनों ऑफिस गए। तो मेरे पिताजी को जब पता था कि भाई नहीं बोलना है, तो मेरे पिताजी वो जा रही थी, उसको बुला के कि भाई तुम्हारी बहू अब नहीं आएगी, वो सुजाता से बोल के गई है। तो दोस्तों, इतना बड़ा रायता फैला दिए। अब वो तो उल्टे पाँव आ गई हमारे पास। वो मेरे पिताजी आराम से ऑफ़िस चले गए और वो उल्टे पाँव आ गई ऑफ़िस से और हम मुझसे फिर पूछ के लड़ाई लड़ाई यानी कि हम तो चुप ही थे, वही अपना चुला, चिल्लम चोट मचा के वो अपना भड़ास उतारी कि भाई ऐसे पड़ोसी हो आप लोग, वो ये वो करके। फिर हम लोग एकदम शॉक्ड स्थिति में थे, मैं, मेरी माँ, कि भाई अब ये क्या हो गया। फिर शाम को मेरे पिताजी आए आराम से तो मेरे पिताजी से हमने बोला कि भाई आपने क्यों बोला? तो बोलूँगा नहीं, उसकी बहन, बहू नहीं आएगी तो मैं बोलूँगा। फिर हमने बोला कि वो आके ऐसे चीज़ चिल्लाई, भाई बताएँगे हम कि भाई ऐसे ऐसे चिल्लाई आपने ये बोल दिया उनसे तो। फिर उल्टा मेरे पिताजी जाके फिर उन आंटी से भी लड़े कि भाई तुमको क्या ज़रूरत है मेरी बेटी से फिर आके तुम लड़ाई कर रही हो, मैंने तो तुमको बता दिया तो तुमको लड़ हम लोग भाई साहब बाहर वालों से खतरा नहीं था। ज़िंदगी में हम लोग समझ गए थे उस दिन के बाद से कि भाई नहीं, सब जहाँ से बता दो, लेकिन हम पिताजी से कुछ नहीं बताते थे। हम लोग को कुछ भी डिस्कस करना होता था तो देख बस आप समझ जाइए। मैंने ऐसा कौन भला करता है?